समस्या जो है वह विकट हो गया है और एग्जाम आपका निकट आ गया है। उड़ा दो Question paper क्योंकि आप हो सुपर। तो इसी एनर्जी के साथ आज हम लोग 12th Bihar board exam 2012 के हिंदी के Question paper का सॉल्यूशन करने वाले हैं। तो चलिए बिना समय को गवाए सभी प्रश्नों को सॉल्व करते हैं। इसमें हम लोग पहले ऑब्जेक्टिव सेक्शन के क्वेश्चन को सॉल्व करने वाले हैं। तो इसमें फर्स्ट क्वेश्चन है, तीसरा नंबर में, निम्नलिखित प्रश्नों के बहुवैकल्पिक उत्तरों में से सही उत्तर चुने। ये पांच क्वेश्चन हैं और ये पांच नंबर के पूछे गए थे। तो इसमें फर्स्ट क्वेश्चन है कि ओ सदा नीरा शीर्षक पाठ के लेखक हैं। तो ओ सदा नीरा शीर्षक पाठ के लेखक जगदीश चंद्र माथुर हैं और जगदीश चंद्र माथुर के द्वारा लिखा गया ओ सदा नीरा शीर्षक पाठ यह एक निबंध है। यह भी पूछा जाएगा तो आपको जवाब देना है कि ओ सदा नीरा शीर्षक पाठ एक निबंध है। और यह जगदीश चंद्र माथुर के पुस्तक जो है, इसका एक पुस्तक था, पुस्तक का नाम था बोलते क्षण, जिसे क्षण भर में बदल गया गेम, तो वही वाला क्षण, तो बोलते छंद नामक पुस्तक से ओ सदा नीरा पाठ उद्धत है या लिया गया है। और यह एक निबंध है जिसमें उन्होंने गंगा गंडक नदी को निमित्त मानकर इसकी रचना किया था, जिसके अंतर्गत उन्होंने जो है गंडक नदी के किनारे के संस्कृति और जीवन प्रवाह को प्रदर्शित किया था। तो इस तरह से हो गया इसके बारे में थोड़ा सा नॉलेज। उसका दूसरा प्रश्न है, एक लेख और एक पत्र के लेखक कौन हैं? तो एक लेख और एक पत्र के लेखक भगत सिंह जी हैं और भगत सिंह के द्वारा लिखा गया यह एक निबंध ही है। निबंध और पत्र दोनों कह सकते हैं क्योंकि इन्होंने इसमें एक लेख लिखा है जिसमें विद्यार्थी जीवन में राजनीति को लेकर लिखा है और एक पत्र है जो अपने मित्र अपने भाई सुखदेव के नाम इन्होंने लिखा था। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ख भगत सिंह। फिर तीसरा प्रश्न है, ओम प्रकाश वाल्मीकि की रचना है। तो ओम प्रकाश वाल्मीकि की रचना जूठन है। यह भी प्रश्न रहेगा कि जूठन क्या है, तो जूठन आत्मकथा है। आत्मकथा क्या होता है? जिसके अंतर्गत कोई भी लेखक हो जाए या कवि हो जाए, वह अपने जीवन में घटित घटनाओं का वर्णन करते हैं, वह आत्मकथा होता है। आत्म मतलब स्वयं का कथा सुनाना, मतलब जीवन में कोई घटना घट गया या कुछ भी हो गया तो उसी को उन्होंने अपने कथा के रूप में प्रदर्शित किया, जो उसका जूठन है। फिर है, अधिनायक कविता के कवि कौन है? तो अधिनायक कविता के कवि रघुवीर सहाय जी हैं। उसके बाद पांच नंबर क्वेश्चन है कि पुत्र वियोग कविता के कवि कौन है? तो पुत्र वियोग कविता के कवि सुभद्रा कुमारी चौहान है और इसके अंतर्गत उन्होंने बताया कि किस प्रकार से किसी माँ का जो है सुपुत्र अकाल या असमय, मतलब बिना समय पूरे ही उसका समय के पहले ही मृत्यु हो जाता है, तो उसे किस प्रकार की पीड़ा होती है, उस पीड़ा का वर्णन पुत्र वियोग नामक कविता में सुभद्रा कुमारी चौहान ने बड़े ही मार्मिक ढंग से वर्णन किया है।
तो इस तरह से इसका आंसर हो जाएगा ख सुभद्रा कुमारी चौहान। तो ये हो गया आपका ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जो पाँच नंबर में पूछा जाता था, ये क्लियर हो गया। उसके बाद चलिए मिलान वाला करते हैं और उसके बाद नेक्स्ट करते रहेंगे। है सही जोड़ों का मिलान करें, तो सही जोड़े का मिलान करना है आपको, यह भी पाँच नंबर में पूछा गया था। और ये देखिए, सोचिएगा कि ये सब तो अभी नहीं पूछा जाता है, लेकिन इसी क्वेश्चन को जो है ना ऑब्जेक्टिव टाइप में बनाकर पूछ लिया जाएगा, तो आपको यहाँ पर ध्यान देना है। तो फर्स्ट क्वेश्चन है जूठन। जूठन किसकी रचना है? तो जूठन ऊपर ही बताए थे, ओम प्रकाश वाल्मीकि की रचना है, जो एक आत्मकथा है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा अंगवा। फिर है उसने कहा था, चंद्रधर शर्मा गुलेरी जी हो जाएंगे। उसके बाद है तुमुल कोलाहल कलहा में जयशंकर प्रसाद जी हो जाएंगे। और जयशंकर प्रसाद जो है ना वह छायावाद के प्रवर्तक भी माने जाते हैं, छायावादी युग के ये कवि थे। फिर है उषा, तो उषा का हो जाएगा शमशेर बहादुर सिंह और अर्धनारीश्वर का रामधारी सिंह दिनकर जी। तो इस तरह से आपका मिलान क्लियर हो गया। एक बार और बता देते हैं, जूठन हो जाएंगे ओम प्रकाश वाल्मीकि जी का, उसने कहा था चंद्रधर शर्मा गुलेरी का, उसके बाद तुमुल कोलाहल कला में जयशंकर प्रसाद, उषा हो जाएंगे शमशेर बहादुर सिंह और अर्धनारीश्वर रामधारी सिंह दिनकर जी का। उसके बाद देखिए रिक्त स्थानों की पूर्ति करें, ये भी क्वेश्चन का सॉल्यूशन यहाँ पर हम आपको दे देते हैं। ये भी अब ऑब्जेक्टिव टाइप में पूछा जाता है। से भूषण वितुंड पर जैसे डैश मृगराज, तो इसका राइट आंसर का मृगराज। फिर है स्वप्न स्वप्न में गूंज सत्य की, पुरुष पुरुष में नारी, तो ये हो जाएगा नारी, इसका राइट आंसर। ये सभी जो है ना आपके पुस्तक के चैप्टर से ही लिया जाता है, बीच का एक पंक्ति उठा लिया जाता है, उसमें जो है ना कुछ शब्द को गौन कर देगा और आपको पूछेगा कि यहाँ पर क्या होगा। जैसे ये स्वप्न स्वप्न में गूंज सत्य की, पुरुष पुरुष में नारी, यह अर्धनारीश्वर चैप्टर से लिया गया है। फिर है बोधा सिंह के पिता का नाम है, तो बोधा सिंह के पिता का नाम जो है ना वजीरा सिंह है। यहाँ पर हम आपको एक विशेष बात बताना चाहेंगे, या तो उसने कहा था चैप्टर से लिया गया है जिसके लेखक जो हैं चंद्र शर्मा गुलेरी जी हैं, लेकिन जो है ना बहुत सारे Question paper में आपको इसका आंसर गलत दिया रहेगा, आपको लहना सिंह दिया रहेगा, जो पॉसिबल ही नहीं है, क्योंकि लहना सिंह का शादी ही नहीं हुआ तो उसका बेटा कैसे होगा बोधा सिंह। लेकिन इसमें Question paper में बोधा सिंह दिया है, लेकिन वह गलत है, क्योंकि जो है ना लहना सिंह की जो प्रेमिका थी उसका शादी जो है ना वजीरा सिंह से हो जाता है और वजीरा सिंह का ही यह पुत्र बोधा सिंह है। तो इस तरह से आपका ये प्रश्न क्लियर हो गया। उसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रत्येक पत्नी अपने पति को बहुत कुछ उसी दृष्टि से देखती है जिस दृष्टि से डैश अपने वृक्ष को देखती है। तो लता जो है अपने वृक्ष को देखती है, यहाँ पर हो जाएगा लता, ऑप्शन नहीं दिया गया लेकिन इसका हो जाएगा आंसर लता, क्योंकि अर्धनारीश्वर चैप्टर में पत्नी को लता मानकर रचना किया गया है और जो पुरुष है वह स्वयं को वृक्ष मान लिया है और वह वृक्ष है और जिसमें जो लता जो है वह वृक्ष पर आश्रित हो गई है। फिर भितिहरवा आश्रम विद्यालय के शिक्षक थे, तो भितिहरवा आश्रम विद्यालय के शिक्षक पुंडलिक जी थे। इस तरह से उसके बाद चलिए समास विग्रह वाले प्रश्न भी करते हैं और मुहावरा वाला भी प्रश्न कर ही लेते हैं।
तो सर्वप्रथम हम लोग किन्हीं पांच मुहावरे के वाक्य प्रयोग द्वारा स्पष्ट करें, इस प्रश्नों को सॉल्व करते हैं। इसमें हम आपको सिर्फ इसका अर्थ बता देते हैं, आपको वाक्य खुद से बना लेना है। जैसे अंधे की लकड़ी, अंधे की लकड़ी होना मतलब एकमात्र सहारा होना। फिर है घरों पानी पड़ना मतलब लज्जित हो जाना। उसके बाद है दाल ना गलना, तो दाल ना गलना का हो जाएगा सफल ना ना होना, सफल ना होना।